अब देखो यार अगर आपका India Posts Limits bank account है और आप India父 ख 빠纂,ि बेंक के ंडियकिंग यंदर login क색 question के लोगिन कर τए समय आप अपना account % customer ी कि वगण हैं फिर भी हमें इंटर वैलीड़िए डिट्रेल्स प्रोलुब आरी कीव हैं और आप लोगों को नहीं कर दो हम बहुत बारी की से मैं बताने वाला हूं और आपके सारे डाउट्स के लिए कर दूंगा कि किस तरीके से आपको यह problem आती है और केसे आपको इसका solution निकालना होता है और यार मैं सबसे पहले आपको बतादू के यह problem जो है ना कोई भी ज्यादा बड़ी problem नहीं है बस आपको थोड़ा-सा धिमांग से खेलना है और यह problem कुछ भी problem नहीं है बस क्या करना है आपको यह वीडियो को कोई भी प्रोलम अगर आपको लगती है आप हमें कमेंट करके जरूर बताएंगे ताके आपकी प्रोलम और भी लोगों की प्रोलम हो और हम उस पे वीडियो बना सकें तो अब इंडिया पोश्ट पेमिंट्स बेंक के मॉबाइल बेंकिंग एप्लिकेशन के अंदर लोगिन करने के लिए ना सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आपको यहां पर तीन चीजों की रिगार्मेंट होती है सबसे पहला आपका अकाउट नमबर दूसरे नमबर पे आपका किस्टूमर आइडी और तीसरे नमबर पे आपकी डेटो बर्थ आप लोग के सोच रहे होंगे कि डेटर बर्द जदा बड़ी बात नहीं है डेटर बर्द तो हमारी Save है लेकिन इसा नहीं है डेट बर्द में है आपको खेल कर रहे हैं कैसे करना है वो तो मैं आपको स्क्रीन पर ले जाके बता दू अब देखो यार मैंना अपने फून की स्क्रीन पे आपको लेके आ चुका हूँ आपको अच्छे से और डिटेल से बताने के लिए सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि आपको जो है ना Google Play Store से जाके IPB Mobile Banking Apps को अपडेट कर लेना जब आप इसको अपडेट कर लेते हो तो अब आपको इसको ओपन कर लेना है ओपन करने के बाद अब आपसे परमिशन मांगी जाती है फाइल्स की तो यहां से परमिशन कर दो अलाव कर दो ठीक है ना यहां पर आजाने के बाद दुबारे से आपको location की परमिशन मांगी जात सारी है किसे आपको account ओपर खुलवन है उसका अनिवी डिस्क्रोप्शन में मिल जाएगा तो यहां पर लोगनेकंच उप्शन आपको मिल रहा इस वाले option पर डिए और हिवले option पर क्लिक करोगे तो अब आपको यहां पर account में लिखा रखा हैं तो उसको ही आपको ट्राइ करने हैं आपका अकाउट नंबर जो रहेगा वह 12 डिजिट का रहेगा और आपका जो कस्टूमर आईडी रहेगा वह 10 डिजिट का रहेगा तो यहाँ पर आपको अच्छे से लगा लेना उसके बाद आपको यहाँ पर डेट वर्त डिटो बर्त में ही आपको थोड़ा सा खेल करने हैं जिससे कि आपको इंटर्वेली डीटेल्स की परोलेम नहीं आसके तो यहां पर मैं आपको जिस तरी के से लगाए के दिखा लगा चुका एंड अपना कस्टूमर आईडी लगा चुका यहां पर आप पढ़ भी सकते हो यहां पर आप देख भी सकते हो हमारा जो अकाउंट नंबर है वह बारे डिजिट का है और यहां पर हमारा जो कस्टूमर आईडी है वह 10 डिजिट का है तो वो no digit करेते हैं, वो सारे दोस्त उसी को लगा के यहां पर try करते हैं, लेकिन उसके लिए अलग से एप होते हैं, अगर आप लोग ज्यादा comment करोगे न तो मैं उसको पर प्रोपर वीडियो बनाऊंगा, तो यहां पर मैंने आपको दिखा दिया 12 digit का मेरे account number है, customer ID है, जो 10 digit की हैं, अब यहां पर date of birth में जैसे मैंने आपको बोला था कि खेल करना है, क्या खेल करना है, यहां पर देखो आपको calculator का option मिल रहा है, इस वाले calculator वाले option पर click कर दो, अब सबसे पहले आपको यहां पर जैसे आपकी date of birth है, 11 2002, ध्यान से सुनिएगा, जैसे कि आपकी date of birth है, एक एक, दो हजार दो, तो सबसे पहले आपको दो हजार दो लगा लेना है, उसके बाद एक select कर लेना है, एक जन्वरी select कर लेना है, कैसे करना है, यहां पर देखो, 2023 लिख रहा है, इस पर click कर देए, सारे यहां पर आगे थोड़ा bake करो, यहां पर देखो, 2013 वारा इस तरीक कैसे मिल जाएगा, जैसे कि हमारी डेटो वर्थ है, एक, एक, दो हजार चार, तो यहां पर देखो, 2004 आ गया, हमने चार पर click कर दिया, कोई इकत नहीं, अब यहां पर देखो, आगस्त का महीना यह चल रहा है, अभी जो है आगस्त का 21 तारीक हो रख है, आगस्त वाला तो आ चुका, तो यहां पर थोड़ा सा बेक करते जाओ, बेक करते जाओ, यहां पर आपको ले के जाना है, इसको जनवरी में, यह देखो, यहां पर जनवरी में आ चुका, और यहां पर देख सकतो, जनवरी में आ गया, तो अब आपको यहां पर एक जनवरी से लेक कर लेना ह है जो मुबाइल नंबर आपने अपने इंडिया पोश्ट पेमिड्स बेक अकाउंट ओपन करने में दिया था या जब ओपन किया होगा जब लगाया था वही नंबर लगाना है और ध्यान अखना उस मुबाइल नंबर में आपका रिचार्ज होना चाहिए जिससे की एसमिस आता है उसके अंदर पेशा चाहिए होता है और उसके लिए रिचार्ज जरूर चाहिए होता है अब अकाउट नंबर कस्टूमर आईडी डेट ओवर्थ मुबाइल नंबर बिर्कुल सही लगाने के बाद जब आप रिश्टरड वाले ओप्शन पर किलिक करोगे तो य देखो मैंने बिल्कुल सही लगाया मैं शोर हूँ कि मैंने बिल्कुल सही लगाया कस्टूमर आईडी डेट ओवर्थ मुबाइल नंबर सब कुछ सही लगा रहे है अब रिश्टरड वाले पर आपके सामने किलिक करता हूँ देखो रिश्टरड वाले पर किलिक किया कोई इंटर वेली डिटेल्स की प्रोलम नहीं आई मेरे सामने आ गया सेट एंपिन तो यहां पर जैसे हम एंपिन लगा लेते हैं एंपिन जो आपने उपर लगा ओगे वही रिंटर आपको लगा देना उसके बाद सेट एंपिन पर किलिक करने के बाद आपके सामने आ जाएगा एक एंड्र सेक्योर्टी कोश्टन क्या होता है तो यहां पर देखो कॉस्चन आशर मिलते हैं कि कौन से कॉस्चन का आप अंसर देपाऊगे तो यहां पर मेरा सीधा समतलब है आपको शोट्पोर में बताना चाहूंगा। तो यहाँ पर जोए ना आप इसके बाद अपना अ श्निम डाल दो उसके बाद आप अपने ब्रादर का नाम डाल लूसकर और यहां पर इसी और ब्रोँदर का नाम डाल दो जन्स चार्फ खन्न आमने यहां पर कंप्रेट कर चुके उसके बाद सब्सक्राइब कर देते हैं कि और आपको पर्मिशन मांगी जा रही फोन की पर्मिशन दे दो यहां पर पर्मिशन आप रोत नहीं पड़ी अब रेइश्टेशन देखो successful आपका हो चुका enjoy banking login वाले option पर click कर दो अब आपने जो MPN बनाए हो वो MPN यहाँ पर लगा दो finally आप IP, PB, Mobile Banking, Apes के अंदर login कर चुके अब यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ बता दो देखो अगर आप किसी भी तरीके से इसके अंदर एक बार एंटर हो जाते हो लोगिन कर लेते हो तो आपको सबसे पहले अपना account number ही जाचना है अपना customer ID जाचना है कहां पर मिलेगा केसे मिलेगा बता देता हूँ यहाँ पर उपर left side में three dot का option में रहा उपर की side में उस पर किलिक कर दो उस पर किलिक करने के बाद my profile का option में रहा इस पर किलिक कर दो my profile पर जैसे आप numero ओर आपका account number आपका account saving account हए एग current account हो भी आपको बता दिया जहेगा हमारा saving account number आपको सबसे पहले एक screenshot लेके रख लेना है baptist, कभी भी काम पढ़ेगा या कभी भी आप look out हो जाता हो इसके अंदर तो login कर सकते हो इसकी मंदद से तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो देखने के बाद ना आपके सारे डाउट्स किलियर हो गए हूँ उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक समसे करना, चेरल पर नहीं हो, अगर सब्सक्राइब नहीं कियो तो यार सब्सक्राइब कर लो, इसी तरह की helpful वीडियो हम आपके लिए लेके आते रहते हैं, अग अगर आपको अभी भी कोई प्रोलम लग रही है या आपको कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट करके पोस्ट सकते हैं, आपको रिप्लाइज जरूर करते हैं, चलो मिलते हैं किसी ओन नक्स वीडियो के साथ, तक के लिए ठेंक्यों, बाइवाई, गुडबाई, जे हि अबी स्ट करदकी है, तक के लिए खासूर आप पक्वेश्चन हैं,। एूर आपको यादिी हैं किसी ओनक्स वीनि भी का दोनक्स वीनित प्रोलम हैं, प्रुग, जिस अदे हमें क्राब सब्क्त मुगते हैं जरूर का इंक्यों रहीं रहां करा, संब्स दोर आपको Lizak Zero, क्य